मैं देश द्रोहिन नहीं हूँ, बाची जनता जितना देश से प्रेम करते हैं उतना ही मैं भी देश से प्रेम करता हूँ हम लोग तो अपना हाक की बात कर रहे हैं उसके लिए आवाज उठा रहा हैं और उसके चलते हमारा भाई को नौमेन नजल में डाल दी है पुलीस तर। कम से कम दो प्रतिशत जनसंख्या को सरकार बोल रहे है कि देश तरू है कम से कम कम से कम 10,000 लोग जो है जो अग्यात में जिन पर देश तरू चार्ज लगाया गया है यह जंगल यह जमीन हमारी है और इस पर सिर्फ हक हमारा होगा यह आवाज आदिवासी समाज के लोग हमेशा से उठाते रहे हैं लेकिन साल 2018 में इस आवाज को और मस्बूत करने के लिए आदिवासी समाज के लोगों ने पतल गड़ी movement की शुरुवात की हम पहुंचे हैं जारकंड के खूटी और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इस आंदोलन में जो 10,000 दोगों पर इफायार दर्ज की गई थी देश द्रो का मुकदमा दर्ज किया गया था वो क्यों हुआ था और यहां के लोग क्या सोचते हैं इस पतल गड़ी movement के बारे में और क्या होगा इस आने वाले विधान समाचुनाव में इस movement का असर इसलिए हमको गर्यपतार किया गया कि आप सभिधान का गलत ब्याखा कर रहे हो पबली को जनता को गुम्रह कर रहे हो बिल्कुर नहीं लगता कि हम सभिधान का गलत ब्याखा किया है जो पत्थर पे लिखे हैं जो सभिधान पे लिखा हुआ है तो उसी को हमने पत्थर पे थलगड़ी का मावादी के साथ या तो उगरवादी के साथ किसी प्रकार का कोई संबन्द नहीं है यहां के लोगों का जो असमित्ता का सवाल है कि इस छेतर का सासन दिवास्था बिलकुल ही अलग है संबिधान के पाच्छोई अनुसूची में इस छेतर का सासन और नियंत्रन को चलाने के लिए वहाँ पर प्रावधान है लेकिन इस प्रावधान को आउहलना किया गया इसके मताबिक इहां का सासन ब्योस्था नहीं हुआ इसी के कारण से लोग आकरोसित होकर के पथलगड़ी का मुहिम को आगे बढ़ाए पांच एक कतहत संसद या विधान मंडल का कोई भी सामान कानून लागू नहीं है आदेश अनुसार गिराम सभा भंड्रा ये वो पहला पत्थलगड़ी मुम्मेंट का पहला पत्थर जो है जिसके ओपर समिधान यहां के जो लोग लिखे हैं वो यही वो जगह है भंड्रा का जहां पूरी ठीजें समिधान के अंदर जो इन लोगों को लगता है कि इनके ग ग्राम सभा सबसे उपर है उसके बारे में लिखी गई है जो गाओं गाओं में हम लोग की फैक्ट फैनिंग टीम में पाया था कि उखेता यह जो आदिवासियों का शोशन हो रहा है या जो जमीन पे हमले हैं जो भूमी कानूनों में जो बदलाओं की कोशिशे हुई है जो ग्राम सभा को जो पांच भी अनू सूची में जिस प्रकार से ग्राम सभाओं को अधिकार मिलना है पेसा कानून में जो मिलना है जो नहीं मिला है तो इन सब के विरुद ये कही ना कही एक गाओं में कावास थी और उसी हिसाब से ये शुरू हुआ और ये गाओं के गाओं अगर हम लोग ने हर गाओं में यही पाया कि कही ना कहीं मूल चीज़े यही हैं अफकोर्स अगर हम लोग देखें कि पत्थलों पर जो constitutional clauses हैं उसका अगर interpretation देखें तो कुछ interpretation काफी far-fetched है अतीकतन है और कुछ हो सकता है interpretation गलत है लेकिन यह किसी भी रूप में गैर समगेधानिक यह समगेधानिक नहीं है हम लोग तो अपना हाग की बात कर रहे हैं हाकिकत की लड़ाई कर रहे हैं उसके लिए आवाज उठा रहा हैं और उसके चलते हमारा भाई को नौमेने जैल में डाल दिये पुलीस तो केस में उसका नाम तो नहीं था अग्यात में पका लिए उसका करीब पंदरा से बीस लोग अभी जैल में हैं और एफ़ायर तो इस चेतर में जितनी भी करीब एक साब पाइंतालिस गाओं के ग्राम प्राधानों पर एफ़ायर किया गया है हमारे पास लगभग उनीस एफ़ायर की कॉपीज हैं जो वहाँ पुलिस ने फाइल किया जिसमें लगभग दोसों के असपास नामजाद हैं और कम से कम 10,000 लोग जो है जो अग्यात में जिन पर देश्तरों का चार्ज लगाया गया गया और कुछ एफ़ायर्स ऐसे हैं जिसमें अग्यात में नाम भी मैंशन नहीं हैं नंबर्स मैंशन नहीं हैं तो अगर उनको भी जोड़े तो 10,000 से काफी जादा होंगे ऐसे केसि इसके बाद कई लोग जेल में हैं अभी गाउं में काफी डर का माहूल है कि अग्यात के नाम पर किसी को भी उठा के ले जा सकते हैं तो ये डर का माहूल तो पूरे हर जगह ये बना हुआ है लोग सभा चुनाओं में इस छेतर के मुद्धों को जो उठा सके या इस छेतर के बातों के पाक्ष में कोई बात कर सके ऐसा उसमें कोई नेता नहीं था और इसके कारण से इस छेतर के लोगों ने नोटा पर बोट दिया है इस बार विधान सभा चुनाओं में ऐसी बात नही प्रत्र गाड़े वाले लोग जिसको चाहेंगे उसको ही बनाएंगे अपना बिधायक